गुड मॉर्निंग आइए मैं आपको अपने एक नए succulent से मिलाती हूँ। इसका नाम है स्ट्रिंग्स of Banana. बनाना इसलिए क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ हैं ना, वो एकदम बनाना के जैसे दिखती हैं। और स्ट्रिंग्स इसलिए क्योंकि ये पत्तियाँ, पत्तियों का जो अरेंजमेंट है वो ऐसा लगता है कि ये माला में पिरोई हुई हैं। तो इसलिए इसको बोलते हैं स्ट्रिंग्स of Banana. तो मैंने इसको पानी में लगा रखा है और एक हफ़्ते हो चुके हैं तो एक हफ़्ते के अकॉर्डिंग इसकी रूट्स काफ़ी हेल्दी हैं। देखिए, अच्छे से। और मैं अगर यहाँ से इसको क्लिप कर दूँ तो ये जो ऊपर में ये नोट देख रहे हैं, ये एक्चुअली में जो बल्ब से निकला हुआ है, ये रूट है। तो यहाँ से मेरे को एक और नया प्लांट मिल सकता है। अब जबकि एक महीने एक महीने कह रही हूँ मैं, एक हफ़्ते हो चुके हैं तो ये देखिए ऊपर में टिप में यहाँ से नई लीव्स भी इसकी निकल रही हैं। तो कुछ दिन में ये जो है सॉइल में प्लांट करने के जैसा हो जाएगा। तो अगर मैं चाहूँ तो मैं इसे मिट्टी में लगा सकती हूँ या फिर मैं इसको इसी में छोड़ दूँगी। ये देखने के लिए कि पानी में इसकी ग्रोथ कैसी होगी। ये देखिए, ये एक्चुअली मेरा मदर प्लांट है स्ट्रिंग्स of Banana का। और वहाँ से मैंने कई सारी कटिंग्स इधर उधर लगा रखी हैं, जो अभी तक काफ़ी लंबी हो चुकी हैं। ये देखिए, इसका एक्चुअल लेंथ यहाँ तक हो चुका है, पूरा इतना लंबा हो चुका है। तो ये मदर प्लांट जो मैं लाई थी वो बहुत छोटा था उस टाइम पे, बट एक साल में अभी ये इतना लंबा हो चुका है। इसकी पत्तियों के बीच की गैपिंग बहुत ज़्यादा है क्योंकि मेरी इस बालकनी में, जैसे मैंने पहले भी बताया कि बिल्कुल भी धूप नहीं आती है। बस जो इनडायरेक्ट सनलाइट हल्की सी मिलती है, मीन्स ब्राइट लाइट जो मिलती है, बस उसी से ये सारे प्लांट्स मेरे सर्वाइव कर रहे हैं या चल रहे हैं। तो ये भी मदर प्लांट की, मतलब मदर प्लांट से कटिंग मैंने लगाई थी। और ये देखिए, मैं एक नया हैंगिंग बास्केट भी तैयार कर रही हूँ इससे। इसको लगाए हुए मुझे अभी दो महीने हुए हैं और इसकी ग्रोथ भी सही चल रही है। अब अगर इसको धूप अच्छी मिलेगी तो ये भी अच्छे बढ़ने लगेंगे। अपने सेम मदर प्लांट से ही मैंने ये सारी कटिंग्स भी इन सारे पॉट्स में लगाई हैं।
तो इनकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है। तो जिस तरह से मैंने बिना धूप के अपनी बालकनी में ये सारे प्लांट्स लगा रखे हैं, आप भी बेझिझक लगा सकते हैं।